Good morning students, आज हम class 6 में first time Sanskrit से introduce होंगे क्योंकि Sanskrit हमारी अत्यतिक प्राचीन भाषा है बहुत ही पुरानी भाषा है, इसी से Hindi, English, French और जितने भी भाषाएं होती है वो सारी ही languages इसी से निकली है और इसी से उत्पन होई है सिंपल से sentences और शब्द बनाने के लिए हम स्वर और व्यंजन का प्रयोग करते हैं हिंदी में इसी तरह से यही शब्दों का निर्मान करने के अंदर करते हम लोग संस्कृत में भी हिंदी हिंदी की तरह ही व्यंजन और स्वरों का प्रयोग करते हैं स्वर और व्यंजन को जोड़कर उनको मिलाकर चोटे-चोटे शब्द बनाये जाते हैं शब्द से वाक्य बनाये जाते हैं वाक्य से हम दीरे-दीरे-दीरे हम लोग सारी लेंग्विजें सीख जाते हैं हैं इसी तरह से हम संस्कृत में भी हम सिंपल जैसे सीधा कोई नाम है राम श्यम उसके पीछे अ की धवनिया रही है यानि कि भह के अकारांद मौन रहें चुर्ठ है इससी तरह से कोई शब्द होते है जैसे ट्रिल्ग शबड है लता, रमा उसके पीछे आ आ आ रहा है. ถीक है आ आ रहा है तो उसे आकारांथ सब्द कहेंगे. इसी तरह से गुरु है, तो उसे उकारांथ मैं चीजिस सवपन होता है. वो सअजिसरे गुरु شर्द हो गया, आपका विध्या लए हो गया. जिसकेपीछे आ रहा है वो अकारांध शब्द है, जिसके पीछे आ आता है, वो अकारांध शब्द है, जिसके पीछे उआएगा, वो उकारांध होगा, इसी तरह से शब्दों का निर्मान होता है, तो जो हमारा प्रतम पाठ है, पाठ एक है, शब्द परिचे एक, उसमें सिंपल से सेंटेंसे रहे हैं चोटे-चोटे शब्द दिये गए हैं जो अकारांथ शब्द है तो अकारांथ शब्दों के अंतरगत ही हम लोग इनका प्रयोग करते हैं जिस तरह से इसके अंदर है एक ग्लास बनावा आपको पिच्चर दिख रही है उसी की अकॉर्डिंग सामने संस्क्रिट में कुछ लिखा हुआ है पहले मैं आपको इस पेरेग्राफ के मीनिंग्स बता देती हूं उसके बाद आपको मैं एक एक लाइन का हिंदी में अर्थ समझा दूँगी एशक यह क्य है एश है चशक है यह ग्लास है तो चशक है का मतलब ग्लास है कह का मतलब क्या है ठीक है यह का मतलब यह है किम एश है व्रहत है क्या यह है व्रहत है व्रहत का मतलब होता है बड़ा क्या यह है बड़ा है नै एश है लगू नहीं यह है छोटा है सह कह वह कौन है सामने क्वि सह सोचिक है, जिस तरह से हिंदी और इंग्लिश में हमकाम में लेते हैं, ही और शी, पढ़न, लोग रियों करते हैं वह लड़की के लिए शी, hypocris support के लिए ही उसी तरह संस्कृत में लड़कों के लिए या पुलिंग शब्दों के लिए हम सह क क प्रयोग करते हैं और उसी तरह से इस्क्रिलिंग के अंतरकर हम लोग साक प्रयोग करते हैं तो यहां लिखा है सह कह lại व्हक कौन है सहार सोची कह वह दर्जी है सोची कह किम करोती ? सोची कह यानि कि दर्जी क्या करता है ? किम सहे खेलदी क्या वहे खेलता है नहीं वहे वस्त्रों की सिलाई करता है इसी तरह से दो आपको डौग बने हुए हैं कुट्टे बने हुए हैं कि अदर पौई भी दो शग होती है इसके अंदर की मात्रा का हम लोग प्रयोग करते हैं यह थो से भौक रहे हैं यानि कि यह दोनों जोर से भोक रहे हैं गरस्ता तो शेल है तो पुत्ते तो भूंकते हैं तो दोनों पुत्ते जोर से भूंक रहे हैं इसी तरह से सामने एक और पिच्चर बनी हुई है तव कव ये दोनों कौन हैं तव बलीवर्दव इससे हैं ये दोनों बैल हैं बलीवर्दव का मतलब है बैल किम तव धावत है क्या दोनों दोड रहे हैं नहीं दोनों खेत को जोद रहे हैं इसी तरह से हम लोग इनका प्रयोग करते हैं बार बार और इनी को इनी शब्दों का यूज़ करके हम लोग संस्कृत से इसकी हिंदी बना लेते हैं और इसी तरह से शब्दों को जो हिंदी अब ये देखो ये दोनों यहां पट की नहीं है तो Ηत्य के ये किया है एते सुटा संती यह बैग है यह थेले हैं किम एते हरित वर्णा क्या यह है हरे रंके है? नहीं एते नील वर्णा संती नहीं यह नीली रंके है इसे दर ऐसे देखो बुजूर्ग लोगों की पिच्चर्स बनी हुई है वह हस रहे हैं ठीके वो नहीं तो गा रहे हैं नहीं रो रहे हैं तो ते के ये कौन है ते व्रिधासंती ये है व्रिध है ते के किमते गायंती क्या ये गा रहे है नहीं ते हसंती नहीं ये है हस रहे है इसी प्रकार से हम लोग बरबार इन शब्दों का प्रयोक करते हैं देखे नीचे शब्दार दिये हैं चश कह का मतलब ग्लास, व्रहत का मतलब बड़ा, सोचि कह का मतलब दरजी और खेलती का मतलब खेलता है सीव्यती शिलाई करता है शुनका उदो कुथते गरजद है गरजते हैं उच्चई यानी जोर से इसी तरह से वृत्धा का मतलब वृत्ध है बली वर्द है का मतलब बैल है शुनका है कुथता बताया मैंने आपको सब्सक्किर्ण करें इन शब्दों से हम लोग इन संस्कृत शब्दों से हम हिंदी बना सकते हैं हिंदी शब्दों की हम संस्कृत बना सकते हैं इसी तरह से हम लोग इस भाषा को भी समझते हैं और यह भाषा बहुत ही इसी है इसी लेंग्वेज है आप इजी लिए इसको समझ सकते हैं ठीके तो इसी तरह से ये शब्द परीचे एक हमारा संपूर्ण होता है पूर्ण होता है आगे का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग इस पार्ट के प्रशन उत्तर करेंगे ठीके तो इसे लिए हम लोगों को यह ध्यान रखना है बार बार कि हमें शब्दों का प्रयोग करते हुए ही हमें इनको पूरा करना है ठीके ओके हैंक्यू